आखिरकार ड्राइवरों की मेहनत रंग लाई। मंगलवार देर शाम All India Motor Transport Congress और सरकार के बीच सुलह हो गई। बैठक के बाद सरकार ने कहा कि नए Hit and Run कानून को अभी लागू नहीं किया जाएगा। इसी के साथ ट्रक ड्राइवरों से हड़ताल खत्म करने की अपील कर दी गई है। इससे पहले Hit and Run के नए कानून को लेकर देश भर में जमकर बवाल हुआ। ट्रक, बस और टैक्सी ड्राइवर हड़ताल पर चले गए। जगह जगह भारी वाहन सड़कों पर खड़े हो गए। हाईवे पर भी गाड़ियों की लंबी कतार लग गई। स्थिति ऐसी हो गई कि आम जन जीवन बुरी तरह प्रभावित होने लगा। पेट्रोल डीजल खत्म होने के डर से पेट्रोल पंपों पर लंबी लाइन लग गई। सब्जियों और दूध की किल्लत होने लगी। ड्राइवर किसी कीमत पर हड़ताल वापस लेने को तैयार नहीं थे। वो इस जिद पर अड़े थे कि सरकार जब तक कानून वापस नहीं लेती तब तक वो हड़ताल जारी रखेंगे। हालांकि स्थिति बहुत ज्यादा बिगड़ती उससे पहले ही सरकार भी एक्शन में आ गई। मंगलवार को गृह मंत्रालय में All India Motor Transport Congress की बैठक बुलाई गई। बैठक में सरकार ने आश्वासन दिया कि नया कानून अभी लागू नहीं होगा। सरकार के साथ बातचीत के बाद All India Motor Transport Congress ने हड़ताल खत्म करने की घोषणा की। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने कहा कि हमने All India Motor Transport Congress के प्रतिनिधियों के साथ चर्चा की। सरकार कहना चाहती है कि नया नियम अभी लागू नहीं किया गया है। नए कानून को लागू करने से पहले हम All India Motor Transport Congress के प्रतिनिधियों के साथ चर्चा करेंगे, उसके बाद ही हम कोई निर्णय लेंगे। आपको बता दें कि यह विरोध हाल ही में संसद से पारित Hit and Run के नए कानून के खिलाफ था। नए कानून के तहत Hit and Run के मामलों में 10 साल तक की जेल और 7 लाख रुपए का जुर्माना हो सकता है। अधिकतम 10 साल की सजा तब होगी जब आरोपी लापरवाही से गाड़ी चलाकर किसी की जान ले ले और पुलिस को मामले की सूचना दिए बिना भाग गया हो। जबकि कानून के मुताबिक Hit and Run case में 2 साल की सजा का प्रावधान था और बेल मिल जाती थी। ड्राइवरों का कहना है कि अगर वह मौके पर रहे तो उन्हें भीड़ के गुस्से का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि गृह मंत्री अमित शाह ने संसद में कहा था कि उन चालकों के प्रति नरमी बरती जाएगी जो पुलिस को सूचना देंगे और घायल को अस्पताल ले जाएंगे। खैर, इस खबर में इतना ही। इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म।